नमस्कार दोस्तों, दरभंगा रॉक्स में आपका स्वागत है। वो पुराना स्टेशन, वो पुरानी ट्रेनें, वो पुरानी रौनक वापस लौटा दो। आज इसी की बात करेंगे कि दरभंगा नरकटियागंज के बीच में जो पहले चलती थी ट्रेनें, सात जोड़ी पैसेंजर ट्रेनें चलती थी और कई एक्सप्रेस ट्रेनें चलती थी, जिसमें से जानकी लिंक एक्सप्रेस चलती थी, गंडक एक्सप्रेस चलती थी। आखिर वो ट्रेनें गई कहाँ? और ये वादा किया गया था कि मीटर गेज के बाद जब ब्रॉड गेज बनेगा तो ट्रेनें, ये सिर्फ ये ट्रेनें नहीं बल्कि और भी कई ट्रेनें चलेंगी। लेकिन आज 2004 के बाद जब मेगा ब्लॉक हुआ था, 2004 के बाद से लेकर के 2023 तक लोग मांग उठा रहे हैं, जनता रो रही है, करा रही है, लेकिन उन्हें ट्रेन नहीं दिया जा रहा है। इस बार आवाज़ उठाई है सतीश चंद्र दुबे, जो राज्यसभा सांसद हैं। उन्होंने राज्यसभा में क्या मांग रखी है, आप खुद सुनिए।
सिकटा रक्सौल छोटी लाइन के समय में Kamla Gandak express, Janaki link express और सात जोड़ी सवारी गाड़ियां चलती थी, परिचालन होता था। लेकिन 2004 के बाद इन सभी रेलगाड़ियों को बंद कर दिया गया क्योंकि रेलवे द्वारा छोटी लाइन से बड़ी लाइन के करने के लिए अमान्य परिवर्तन हो रहा था उस रूट में। 2018 में पूर्ण कर लिया गया, लेकिन अभी तक यहाँ से नरकटियागंज से सिकटा होते हुए जयनगर, दरभंगा, रक्सौल के लिए जो गाड़ियाँ चलती थी उनको नहीं चलाया जा रहा है। पश्चिमी चंपारण जो हमारे जन्मस्थल का जगह है, पूर्व में हम वहाँ से सांसद भी रहे हैं चौदह से उन्नीस तक। नेपाल से सटा हुआ इलाका है, शुद्र ग्रा, सुदूर ग्रामीण इलाका पड़ता है। वहाँ से लोगों को आने जाने के लिए प्राइवेट बस, जीप, टैक्सी के सिवा दूसरा कोई संसाधन नहीं है और काफ़ी भाड़ा में इजाफा हो गया है, काफ़ी भाड़ा लोग वसूल करता है प्राइवेट गाड़ी वाले लोग। अतः आपसे आग्रह है कि सात जोड़ी जो ट्रेनें पूर्व में चलती थी उसको पुनः चलाया जाए। तत्काल अगर चलाने में असुविधा हो रही है तो एक ट्रेन नरकटियागंज से मेमो ट्रेन दी जाए जो रक्सौल भाया सिकटा कम से कम दिन में चार बार पांच बार अप एंड डाउन करे कि तत्काल लोगों को राहत मिल सके।
तो ये पुकार है, ये दर्द है उस सांसद की, न सिर्फ सांसद की बल्कि वहां के लोगों की, कि आखिर वो ट्रेनें वापस क्यों नहीं आ रही हैं। सुनिए ये दर्द उन्होंने किस तरह से बयां किया।
आवागमन बाधित है, पब्लिक काफ़ी परेशान है, पब्लिक रोड रेलवे लाइन विद्युतकरण भी हो गया है, बड़ी लाइन भी हो गई, लेकिन अभी तक ट्रेनें चालू नहीं हुई है, जिससे आम जनमानस में काफ़ी सरकार के प्रति उदासीनता है।
बस आपसे आग्रह है, आपके इसी आपके माध्यम से सदन से आग्रह है कि जल्द से जल्द मेमो ट्रेन कम से कम चलाई जाए और सात जोड़ी ट्रेनें जो पूर्व में चलाई जाती थी उसको चलाया जाए।
तो संसद में तो उन्होंने ये बात रखी ही, साथ ही उन्होंने रेलवे बोर्ड के चेयरमैन से भी उन्होंने मुलाकात की और लिखा कि रेलवे बोर्ड की चेयरमैन जया वर्मा सिन्हा से मिलकर के उन्होंने बगहा से पटना के लिए और बगहा से मुजफ्फरपुर के लिए ट्रेन चलाने का आग्रह किया। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि नरकटियागंज जंक्शन से भिखना ठोड़ी और सिकटा से रक्सौल होते हुए जयनगर जाने वाली पूर्व संचालित गाड़ियों को फिर से चलाने का आग्रह किया।
लाइन के समय में
तो ये बताने के लिए काफ़ी है कि किस तरह का दर्द सांसद महोदय के समझ रहे हैं, आम जनता का रोष समझ रहे हैं, गुस्सा समझ रहे हैं और अपनी ही सरकार के को ये बताने का प्रयास कर रहे हैं, अवगत कराने की कोशिश कर रहे हैं कि आप ये क्या कर रहे हैं।
सात जोड़ी सवारी लेकिन 2004 सभी गाड़ियों को बंद कर दिया गया के द्वारा लाइन के
2004 से ट्रेनें बंद हैं। पहले कहा गया कि अमान परिवर्तन की वजह से ट्रेनें नहीं चल रही हैं। जब अमान परिवर्तन हो गया तो कहा गया कि विद्युतीकरण की वजह से नहीं चल रही हैं, विद्युतीकरण भी हो गया तो अब क्या वजह है कि इस रूट पर ट्रेनें नहीं चल रही हैं?
कर लिया गया। नरकटियागंज होते हुए जयनगर
और जो दैनिक यात्री हैं, रोज़ाना सफ़र करने वाले लोग, वो आज भी गाड़ियों में धक्के खाते हैं, आज भी बसों में धक्के खा रहे हैं, आज भी।
जो हमारे कर्मस्थल पूर्व में हम वहाँ से
तो ये दर्द बताने के लिए काफ़ी है कि ये रोष किस तरह का है और ये महसूस कर रहे हैं कि आम जनता किस तरह से परेशान है और किस तरह का वादा किया गया था।
से उन्नीस नेपाल से सटा हुआ इलाका वहाँ से लोगों को आने जाने के लिए प्राइवेट
2004 से लेकर 2023 हो गया, लेकिन अभी तक ये मांग और नई ट्रेन तो छोड़िए, जो पुरानी ट्रेन है वो वापस नहीं आई और ये मांग रख रहे हैं कि कम से कम रक्सौल और नरकटियागंज के बीच में एक ही मेमू ट्रेन चलाई जाए और उसी को अप डाउन कराया जाए।
टैक्सी के सिवा दूसरा नहीं है और भाड़ा में इजाफा हो गया है, भाड़ा लोग वसूल करता है प्राइवेट गाड़ी वाले। अतः आपसे आग्रह है कि सात जोड़ी जो चलती थी उसको पुनः चलाया जाए।
हालांकि ये तो काम चलाऊ व्यवस्था है, लेकिन यहाँ सवाल दरभंगा से नरकटियागंज का है। गंडक एक्सप्रेस की जिसकी बात कर रहे हैं, वो जयनगर, मधुबनी के जयनगर से चलती थी दरभंगा होते हुए, यहाँ से लोको रिवर्सल होता था दरभंगा में, उसके बाद सीतामढ़ी से होते हुए ये पश्चिम चंपारण होते हुए ये गोरखपुर जाती थी।
तत्काल अगर चलाने में।
तो ये बघा छितौनी होकर के जाती थी गंडक एक्सप्रेस, और लिंक जानकी भी जो है वो भी जाती थी। तो इस ये ये सारी ट्रेनें चलती थी। और अब आपको लिंक जानकी, जानकी जो एक्सप्रेस अभी चल रही है, जानकी को तो वापस ले आए, तो जानकी जो है वो जयनगर से अभी पूर्णिया कटिहार मनिहारी हो तक जा रही है। लेकिन पहले ये ट्रेन सहरसा से बाइफरकेट हो जाती थी और फिर वो एक ट्रेन जो है फारबिसगंज चली जाती थी और एक ट्रेन जो है वो कटिहार चली जाती थी। तो कटिहार वाली ट्रेन तो ब्रॉड गेज पर आ गई, लेकिन जो लिंक जो जानकी थी, जो सहरसा से फारबिसगंज जाती थी, जिसमें हमने भी कई बार सफ़र किया, वो ट्रेन वापस नहीं आई है अब तक।
और गंडक एक्सप्रेस वो इतिहास में ही कहीं गुम हो गई। वो रामविलास पासवान के समय जब वो रेल मंत्री थे तो हमें याद है उस समय वो ट्रेन इंट्रोड्यूस की गई थी और वो बहुत ही जयनगर से लोग गोरखपुर का सफ़र तय करते थे। ओवरनाइट ट्रेन बहुत अच्छी ट्रेन थी मीटर गेज की, लेकिन वो भी वापस नहीं लौटी। तो ऐसी कई ट्रेनें हैं जो वापस नहीं लौटी, तो लौटा दो वो पुरानी ट्रेनें, नई ट्रेनें तो छोड़ दो, पुरानी ट्रेनें लौटा दो। सात जो ट्रेनें मांग की जा रही हैं वो लौटा दीजिए। और ये सांसद की जो पुकार है संसद में, ये जो मांग कर रहे हैं, ये सिर्फ सांसद की मांग नहीं है, ये पूरे क्षेत्र की मांग है, पूरे उत्तर बिहार की मांग है, पूरे मिथिला की मांग है, पूरे चंपारण की मांग है कि उनको ये ट्रेनें लौटा दी जाएं। और ये सिर्फ एक ज़िले की बात नहीं है, एक स्टेशन की बात नहीं है, ये पूरा मधुबनी से लेके दरभंगा, दरभंगा से लेके सीतामढ़ी, सीतामढ़ी से लेके रक्सौल, रक्सौल से लेकर के नरकटियागंज होते हुए ये पूरा जो बेल्ट है, गंडक का जो बेल्ट है पूरा, बघा, छितौनी, गोरखपुर, कप्तानगंज, ये पूरा इसको जो है लाभ मिलता अगर ये गंडक वापस लौट आती। और जो रेगुलर ट्रेनें हैं दैनिक यात्रियों के लिए, रक्सौल नरकटियागंज हो या दरभंगा से नरकटियागंज हो, इस ये रेलखंड पे ट्रेन वापस आनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आनी चाहिए, जो अब तक नहीं आई। जो वादा किया गया था रेलवे अपना वो वादा निभाए, ये सरकार वो वादा निभाए, रेल मंत्रालय वो वादा निभाए। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते रहिए दरभंगा रॉक्स। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।